असलाम वालेकुम स्वागत है आप सभी का TBV Knowledge and Truth के एक नई वीडियो में आज का वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये एक लाइफ चेंजिंग वीडियो है ये वीडियो रहेगा मेटावर्स के बारे में जी हां दोस्तों रीसेंटली आप लोग जाने होंगे के Facebook खुद का नाम मेटा रखा मेटा इसलिए रखा क्योंकि एक नए खिसम का ये एको सिस्टम होने वाला मेटावर्स क्या चीज़ है क्या ये फाइदे मंद है या नुकसांद है लॉंग टर्म में कि एक ऐसी दुनिया है जो कि आपकी दुनिया को एक डिजिटल दुनिया से म वार में जिससे पुरा टेक्नोलोजिकल वोल्ड तो हिला हुए है अगर कट शॉट में मैं आपको समझाओं तो अगर आप हैदराबाद में बैठे हुए है और आपकी फैमिली डेली में है तो यहां से आप कने खोके उनके साथ डिनर कर सकते हैं अगर आप जो खाएंगे व वो रियल नहीं होगा बट लिटरली आप उनके घर में रहने का प्रेजंस रहेगा यह कैसा रहेगा यह वर्ट्यल रियालिटी ऑब्जेक्ट से रहेगा एक ऐसी टेक्नोलोजी जो आप क्या प्रेजंस हर जगा रख सकती है तो दोस्तों वीडियो में आगे लेगी जाने से पहले एक लाइक कर दीजे इस वीडियो को और सब्सक्राइब करें हम इस वीडियो को आगे लेगे चलते हैं मेटावर्स क्या है क्या यह एक नई दुनिया है क्या एक नीऊ डिजिटल टेक्नोलोजी इनोवेशन है तो अगर देखा गया तो अभी currently Mark Zuckerberg के जादा कोई competitors है नहीं और अगर उसके कोई competitors रहते भी है तो वो उनका blueprint इसे पहले मिल जाता है मतलब वो जो नया innovation रहेगा वो इसे पहले ही अपना लेगा या अगर वो इस innovation को अपनाता नहीं है तो वो completely वो company को acquire कर लेता है और खुद का बना लेता है मतलब literally कोई उसकी race में उसके साथ नहीं दोड़ा अगर आप दो बड़े और billionaires देखेंगे जैसे के Elon Musk हो और Jeff Bezos जो के Amazon Tesla own करते हैं यह लोग अभी क्या चीज़ के लिए रेस दोड़ कर रहे हैं यह स्पेस में कॉनलिजेशन के रेस में दोड़ रहे हैं तो देखो आप लोग इन लोग की दुनिया कुछ और है बट यह कोई और चीज में step in कर रहे हैं आप लोग मुवी इस काटूंस में देखेंगे के मतलब एक वर्ट शेल ऐसा वर्ड रहेगा जिदर इंसान मतलब कुछ एक छोटे से रोबोट चीज़ से ऐसा खोलेगा और स्क्रोल करेगा विंडो वगेरा यह हम शायद देखिंगे फीचर में अभी तो यह लोग गौगल फीड में इतना डिंजरस नहीं क्यों देखता है क्योंकि यह इनसान का बहुत जादा वक्त को कंजूम करता है जितना यह लोग नॉर्मल यूजर्स मलब हम आप जैसे यूजर्स को यह लोग अपने प्लाटफॉम पे रहें उतने जादा यह लोग पैसे का मिलें पैसे कैसा हैंगे जिदर यह लोग तमाम यूजर्स को खीचेंगे और वहां से भी पैसे कमाएंगे लोग तो यह मार्क जाकबबक रिलिए एक टर्निंग पॉइंट कैसा है रिसंटली आप तो जानेंगे के कोवेट के दौरान लोगों को घर में रहना पड़ा तो लिटरली एक आदम घर से भी काम कर सकता है सौधा वागेरा घर पर मंगा सकता है एक बच्चा घर पर बैठे बैठे उसकी स्कूलिंग होती है और एंड अफ दे वो इधर प्रोमोट हता या उसे डिग्री मिल जाती है तो यही दोर में रिसंटली जब आप देखिंगे के फेस्बुक जब कंप सब्सक् сохран को दुनिया एक 2000 को और समार्ट बनाती है या उसे और ज्यादा हैंडीकव बनाती जिखेंगे होता है इनसानओ फिर ये Incorporत मैइब को मेजर इपकेमों और यूजर्स कोने कीặt हम भीसिनमें क्रीटर औरऊंड विजनसमेंट ważन और यूजर यहां पर बिजनसवालों के लिए यह बहुत फाइदे मंद हैं और क्रीटर्स के तुरू यह लोग बहुत सारी यूजर्स को इस प्लाटफॉर्म में लाएंगे और आप यह देखो सिंस यह डिजिटल दुनिया है यहां पर काम होगा स्कूलिंग होगी एक क्रीटर्स वो खुद का और तमाम ओडियंस वहाँ पर लाइव इंट्रैक करती तो कौन नहीं चाता लोग तो ऐसा पैसे फेकिंगे मेरे लिए नहीं उनके जिसे भी वह लोग आइडल मानते मलब जो भी उनके लिए हीरो रहो यह मोटेशनल स्पीकर्स रहो वगेरा वो लोग पैसे खर्च करके तो वह भी रियल टाइम में वह लोग चेक कर सकते हैं हेल्थ के लिए तो यह बहुती बड़ी सी चीज़ है क्योंकि इंसान हॉस्पिटल को लेगे भागता है उसे डॉक्टर को भी कंसर्ट करना है तो वह क्लिनिक को जाना पड़ेगा मर यहां पर इस टेक्नोलोजी के तरू व एक 9310 या जो भी पहला वाला फोन था सिर्फ एक कीपड कॉलिंग ऑप्शन आज हमारे हाथ में एक स्मार्टफोन ने लिटरली हर चीज़ को कंट्रोल करता इतना ही नहीं यह आपके बैंक्स आपकी आइडेंटिटी प्रूफ आपके डेली वक में यह काम आ रहा कोई भी को कोटे से बड़ा बिसनेस रहो यह स्मार्टफोन आपकी लिटरली जिंदगी को कंट्रोल कर रहा और इसे भी आप एक स्मार्टफोन पर ही देख रहे हैं यह वीडियो को इस वाले डिजिटल प्लाटफों में क्रीटर को पैसा तो ही मगर एक तरीख से पूरे दुनिया को कं उसका खेल वो यही डिजिटल वाले प्लाटफोर्म को बना देगी जिसका नाम है मेटावर्स अब हम बात करते हैं यह खतरनाक थ्रेड क्यों हो सकता है इनसानों के लिए तूब ऑनेस्स सबसे पहली चीज़ यह वर्डशियर रियालिटी है इसका मतलब कि यह बिल्कुली दुनिया है जो कि इनसान क्रेट करता है उसके रहने के लिए एक तरीखे से वो उसके लीजर टाइम के लिए रहो एंट्रेटेन्मेंट के लिए रहो या काम के लिए रहो पूरा एंवायर्मेंट रेडियेशन से पहल जाएगा और एक्सेसिफ डिपेंडेंस टेकनोलोजी पे रहने के वज़े से इनसान का सर्वाइबल रेट कम हो जाता है दूसरी चीज़ जो इनसान की एक नाश्रल प्राइवेट लाइफ है वो इस एको सिस्टम की वज़े से दखल अंदाजी हो सकती है क्योंकि इनसान उसकी कंप्लीट दुनिया इस में बना देगा और इसे को प्राइवेट लाइफ को डैमेज कर सकते हैं यह लोग और अकाउंट को एकदम कम्प्लीटली निल कर सकते हैं आज की दोर में जब हैकर्स होते हैं साइबर क्राइम्स होते हैं तो उसे कोई नहीं पकड़ सकते हैं क्योंकि वह लग मेज़ॉरेटी वीपियंस या दूसरे रहता है तो उसका antivirus रहता है तो जब virus ही नहीं रहा तो antivirus कहां से होंगा तो एक platform रहा उसके उपर नुकसानात भी रहते हैं जिदर अच्छा ही है उदर बुराई भी रहती है तो private life रहो उसका bank account रहो कुछ भी रहो जब यह खुद की एक दुनिया एक चीज में बना दे cards और personal data दूसरे countries को बिकेस हो है यह बहुत सारे headlines में भी आया था कि एक online users का data लिटरली दूसरे देशों को बेचा जा रहा है अब दूसरी देश वाले इधर cyber threat के तुरू इन लोग के accounts पर attack करते हैं hack करते हैं यह पता नहीं क्या चीज़ के लिए उसमाल के रखते हैं अब हम बात करते हैं यहां पर डेंजर और क्या चीज़ कि अगर आप चेकाइट करे तो एक इंसान बाहे नॉर्मली ग्रोसरी खरीदने जाता है सामन दालता है फिर चेकाऊट करके लाता है मगर यह बस virtual headset पेनिंग यहां से आप directly अपने shopping store पे चले जाएंगे फिर आप virtually shopping कर सकते हैं, tryout कर सकते हैं अपने आपको इदर dresses के लिए या grocery shopping कर सकते हैं, products खरीच सकते हैं, चाहे हो electronic रहो डेली खाना का items रहो और उसे checkout कर सकते हैं, यह checkout वाला सामान आपको आपके घर तक सीधा आए सकते हैं तो यहां पर employment और unemployment का भी रोल बहुत बड़ा प्ले होने वाला है इस मेटावर्स की दुनिया की वज़े से आप तो जानते होंगे कि अभी थोड़ी बहुत करंसी आपके हाथ में होती है जिसे होते हैं हैं कैश और मेजॉरिटी लोग अभी ओनलें डिजिटल करंसी पर डिपेंडेंट तो क्या यह क्रिप्टो करंसी मेटावर्स का में करंसी हो पाएगा क्योंकि यह तो एक अलगी दुनिया है यह ऐसी दुनिया है जिदर रियालिटी में क्रेटिट नहीं मगर आज की उनिवर्सल करंसी है डॉलर अगर डॉलर से अटके यह लोग क्रिप्टो करंसी पर आए तो इंसान को कम्प्लीटली डिजिटल होना पड़ेगा अगर आप लोग सुछ रहे कि चलो भी यह लोग डिजिटल करंसी अपना रहे हम इसे नहीं मानेंगे यह लोग एक ऐस इसा तरीखा अपना रहे है ऐसा वर्ल क्रेट कर रहे है जिदर आपको फोर्सफुली इनके चीजों को मानना पड़ेगा अगर पेट्रोल का दाम बढ़िया क्या पेट्रोल गाडी में ने दलाते हैं आपको डालाना पड़ता नहीं तो आपका काम ही नहीं होता तो ऐसी यह लोग कुछ ना कुछ सेनारी से कित करेंगे जिसकी वर्लिजस इनके करन्सी की करना पड़ेगा और इनके डीजिटाली फेक वरस को एकसॉन को पढ़ना पड़ेगा द्गरा को प्रेजिदे और वेशुली उल् Rise और कर रहने है पहस से इंसलंटी मिल सकते हैं जैसा कि आप ल सोशल मीडिया यूज करती है और एन एवरेज वो दो घंटे हर दिन गुजारते हैं कोई चीज लाइक करने में अपडेट्स लेने में शेर करने में और पता नहीं उनका लीजर टाइम स्पेंड करने और और according to some reports ये भी का जाता है कि सोशल मीडिया इतना बड़ा पार्ट अपने जिंदगी में खेलता है कि इसकी वज़े से mental health और इंसान के जिंदगी में majority effect लाता है क्या नुकसान हो सकते हैं ये इन तमाम चीजों से mental health disorders हो सकते हैं फेक lifestyle maintain करते सिर्फ सोशल मीडिया के लिए यहां पर दुश्मनी बढ़ जाती है और सिल्फ एस्टीम हम करती फिजिकल वेल बिंग नहीं होता जिसकी वज़े से एक इनसान completely handicap हो सकता है और relationships Facebook एक ऐसी जगा है जिदर relationships में आते हैं लोग और यहीं तूपते हैं आगे जाके क्योंकि यह लोग fake world से connect होके अपना जोड़ा बनाते हैं और एकेला पन हो जाता है इनसान की जिंदगी में क्योंके जब इनसान अपने हातों से खुद की ऐक दुनिया बनाएगा तो वो बस खुद के महल में रहना चा만कर तो Metaverse से ही एक इनसान खुद की फेक दुनिया बनाएगा, खुद के चीजों को उसके अंदर रखेगा, जो वो खायश रियल दुनिया में नहीं कर पा रहा है, वो इसे वर्चिल दुनिया में इसके करेगा, एक गेम था जिसके नाम था The Sims, The Sims में ऐसा था कि आप एक यूजर आप गर बना सकते, आफिस में जा सकते, पढ़ सकते, लिख सकते, तो ये गेम को रियालिटी में ये लोग लाने की कोशिश कर रहे हैं, खुदा ना करें कि आपकी जिंदगी भी इस वज़े से एक गेम ना बन रहे हैं, अब आते हम इसके बिगग पिक्चर पर, Metaverse खुद